दोस्तों स्वागत है आपका हमारी एक और वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं नए URL की सेटिंग के बारे में. जैसा कि आपको पता है कि आज से ये नया URL लॉंच हो गया है तो इसके लिए आपको ये सेटिंग करनी होगी. सबसे पहले आपको ये फाइल अपने डेस्टॉप पर कॉपी करनी होगी. इसका सेटप हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दिया है जिसका लिंक हम अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे. आप इसको वहाँ से अपने डेस्टॉप पर कॉपी कर सकते हैं. सबसे पहले आप इस URL पर राइट क्लिक करके इसको एक स्ट्राक्ट करेंगे. यहाँ आपके सामने कुछ इस तरह से खुल कर आजाएगा. अब आपको इसको ओपन करना है. यहाँ आपको तीन आइकन देखने को मिलेंगे. सबसे पहला है डिलीट टेंपरेरी फाइल का. इसको राइट क्लिक करके रनेज एड्मिनिस्ट्रेटर करेंगे. और इसको रन करेंगे. अब कोई भी की दबाएंगे. इसको ओके करेंगे. हमारी कुकीज और टेंपरेरी फाइल डिलीट हो रही है. ओके के बटन पर क्लिक करेंगे. डिलीट फाइल्स पर क्लिक करेंगे. यह हमारी डिस्क क्लीन अप हो रही है. फिर कोई भी की दबाएंगे. फिर कोई भी की दबाएंगे. आपकी RD Service restart हो रही है यह हमारा setup हो गया है अब इस icon पर right click करेंगे यह new URL की SBI की Internet Explorer की setting है इसको आप merge करेंगे run करेंगे yes के button पर click करेंगे यहाँ आपकी setting change हो गई है अब इसमें आपको कियोस्ट SBI के icon पर जाना है इसे आपको copy करके अपने desktop पर डालना है यह जो नया URL है उसका shortcut है इसको open करेंगे open करने के बाद इसका URL आप copy करेंगे copy करने के बाद three dot पर click करेंगे यहाँ आप setting पर जाएंगे setting पर जाने के बाद यहाँ आपको default browser में जाना है इसको आप यहाँ add कर देंगे अब आप browser को cut कर देंगे और अब इसको open करेंगे आपके new URL की setting complete हो गई है अब आप जब भी इसको open करेंगे new URL में ही यह open होगा दोस्तों अगर आपको इसको set up करने में कोई problem होती है तो हमें comment करके जरूर बताएं इस वीडियो में फिलहाल इतना ही अगर आपको यह वीडियो informative लगी हो तो वीडियो को like और हमारे channel को subscribe जरूर करें आपको यह वीडियो में हमारे जरूर करें